आखिर क्यों सब लोग यहाँ पे USB type C को इतना ज्यादा प्यार करते हैं? अरे मतलब प्यार तो इतना ज्यादा इसके ऊपर उठाया जा रहा है कि यहाँ पे यूरोपियन यूनियन ने तो मैंडेटरी कर दिया है कि जितने भी पोर्टेबल गैजेट्स हैं जिनके अंदर चार्जिंग होती है उन सब के अंदर USB type C का ही port देखने को मिलेगा। मतलब Apple वालों को भी जबरदस्ती से प्यार करवा रहे कि भाई तुम भी अपने फोन से lightning port हटाओ, USB type C डालो, USB type C एक स्टैंडर्ड बन के सामने आ जाएगा। लेकिन आखिर USB type C में ऐसा है क्या और सबके लोग इसके पीछे पड़े? चलिए इसके बारे में बात करते हैं, क्योंकि जवाब काफी ज्यादा एक्साइटिंग है, क्योंकि Type C port लगभग अभी से नहीं, लगभग आठ साल से है, लेकिन अभी इसकी पॉपुलैरिटी एकदम चरम पे क्यों है? अगर आप लोग एक्साइटेड हो, वीडियो को पसंद आए तो लाइक कर सकते हो, चैनल को यहाँ पे आप सब्सक्राइब कर सकते हो। देखो USB type C एक ऐसा port है जिसे इस तरीके से यहाँ पे बनाया गया था कि यहाँ पे एक ही port है जो सबको रूल करेगा, यानी कि एक port सारे काम कर ले, वो होता है हमारे USBC, जिसे ऑब्वियसली एक एडवांस वर्जन के रूप में बनाया गया था माइक्रो USB। लेकिन इस connector के फायदे यहाँ पे ये कि यहाँ पे इसे मल्टीपल तरीकों से यूज किया जा सकता है। यानी कि पहले क्या होता था, एक कंप्यूटर के अंदर अगर आपको इंटरनेट चलाना है तो ईथरनेट केबल जोड़नी पड़ती थी, अगर आपको मॉनिटर से कनेक्ट करना है तो H D M I, V G A display port से कनेक्ट करना पड़ता था। और ये सारी प्रॉब्लम देखा तो सिर्फ Type C port से खत्म की जा सकती है। Type C port का यूज करके आप इंटरनेट से भी कनेक्ट हो सकते हो, आप मॉनिटर भी कनेक्ट कर सकते हो, टीवी से भी जोड़ा जा सकता है। यहां तक की बात करें तो USB के जितने भी कनेक्शंस होते हैं 3.2 जेन 1 जेन 2, यहां तक कि USB 4 जो रहता है वो तक इसके साथ कंपेटेबल है। यहां तक कि थंडरबोल्ट port को भी इंप्लीमेंट किया जा सकता है। थंडरबोल्ट port के बारे में नहीं पता तो जो थंडरबोल्ट port 4 होता है उसकी खास बात यह रहती है कि अगर वो आपके कंप्यूटर के अंदर है, उसके अंदर आप एक्सटर्नल ग्राफिक कार्ड तक जोड़ लो। जी हाँ, एक एक्सटर्नल ग्राफिक कार्ड में लैपटॉप पीसी से कनेक्ट कर सकता हूं अगर थंडरबोल्ट 4 port का सपोर्ट है तो, थंडरबोल्ट port 4 का सपोर्ट है तो। ये चीज बहुत जबरदस्त हो जाती है और इससे पता लगता है आखिर कितना ज्यादा फ्लेक्सिबल port है। और सिर्फ इतनी बात नहीं है, USB type C वाले ईयरफोन्स भी तो आते हैं जिनका कनेक्ट कर सकते हो आप, और तो और डोंगल भी तो देखने को मिलता है type C to 3.5 M M jack वाला। और यही एक रीजन था कि Apple वालों के जितने भी मैकबुक आ रहे पिछले कुछ सालों से, सब में USB type C को क्यों इंप्लीमेंट किया जा रहा है। क्यों Apple जैसी कंपनी जिसने खुद lightning बनाया है, लेकिन वो यहाँ पे खुद USB type C अपने जितने भी प्रीमियम प्रोडक्ट्स होते हैं जैसे आईपैड प्रो हो गया या फिर आपका मैक हो गए, सबके अंदर देते हैं, क्योंकि वो लिटरली ज्यादा पावरफुल है, ज्यादा फंक्शनल है, वो ज्यादा डेटा कैरी कर सकता है और वो उसे अपने हिसाब से यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। और यही एक सबसे बड़ी चीज है कि एक port सबके साथ काम करे। यस, और यहाँ पे सिर्फ इतनी बात नहीं किसी आप ऊपर नीचे आगे पीछे कैसे भी लगा सकते हैं। यहाँ पे बात यह कि USB type C port रहता है, काफी ज्यादा एडवांस है और इसकी फंक्शनलिटी पिछले कुछ सालों में और ज़्यादा इंक्रीज होते हुए जा रही है और ये चीज़ के साथ काफ़ी अच्छी है। और बेसिकली इसको प्यार करने के पीछे का one of the key reason ये है कि अगर एक ही जैसा port अगर हर जगह होगा तो इससे ई वेस्ट भी कम होगा, क्योंकि अलग अलग केबल्स की रिक्वायरमेंट कम हो जाएगी, अलग अलग चार्जेस आपको कम लेने पड़ेंगे। यहाँ तक कि USB type C port जो रहता है वो इतना पावरफुल रहता है, इसका आप एक अंदाजा लगा सकते हैं कि यहाँ पे आपका जो हाई वोल्टेज का जो चार्ज है वो भी कैरी कर सकता है। या 100 वॉट 120 वॉट के चार्जर्स तो है, लेकिन 240 वॉट का चार्जर भी आने वाला है और मोबाइल फोन में जब ये आएगा उसके लिए भी Type C port कंपेटेबल है। ऑलरेडी लैपटॉप्स को Type C port चार्ज कर रहा है, ऐसे बहुत सारे लैपटॉप्स के एग्जांपल हम लोग देख चुके हैं ऑलरेडी। यहाँ तक कि सिर्फ बात इतनी नहीं है, मेरे को क्या लगता है कि फ्यूचर में Type C port कहीं इतना पावरफुल ना हो जाए कि एक इलेक्ट्रिक गाड़ी को यहाँ पे चार्ज कर ले। आप लोग क्या लगता है, क्या फ्यूचर में किसी इलेक्ट्रिक गाड़ी को Type C port चार्ज कर लेगा? देखते हैं कब की कहानी कब क्या रहती है। लेकिन हाँ, इस तरीके की काफी सारी चीजें यहाँ पे चल रही है। इसके साथ ही बात की जाए तो Type C port तो इन्होंने यहाँ पे फिक्स कर दिया है, लेकिन एक काफी इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बता सकता हूँ कि चार्जिंग स्टैंडर्ड को भी एक करने की यहाँ पे जरूरत है, क्योंकि अभी के समय में देखा जाए अगर आप एक कंपनी का फास्ट चार्जर लेते हो तो उससे दूसरी कंपनी का फोन फास्ट चार्ज नहीं होता। एग्जाम्पल की बात करूं मैं यहाँ पे, जैसे कि एक Xiaomi का फास्ट चार्जर लिया, उससे मैं Realme को फास्ट चार्ज करना चाहूँ फोन को, वो नहीं होगा चार्ज। अब एग्जैक्टली अब यहाँ पे कहानी ये है कि यहाँ पे एक स्टैंडर्ड भी डेवलप हो रहा है यूएसबी पावर डिलीवरी का, जहाँ पे यूरोपियन यूनियन ने ये भी बोल दिया है कि कोई भी प्रोडक्ट अगर 15 वॉट के ऊपर की चार्जिंग को एक्सेप्ट कर रहा है तो उसके अंदर यूएसबी पावर डिलीवरी का फीचर होना चाहिए, जो कि काफ़ी एक अच्छा फीचर है, जिसको अगर सभी डिवाइसेस अगर सपोर्ट करेंगे तो एटलीस्ट आप एक स्टैंडर्ड चार्जर, एक स्टैंडर्ड केबल हर जगह यूज़ कर सकते हो। क्योंकि पहले देखा है तो Type C port के साथ एक छोटी सी प्रॉब्लम ये थी कि कुछ कंपनी के चार्जर और उन्हीं की केबल के साथ ही वो फ़ोन चार्ज होता था। अगर मैं वही चार्जर वो केबल किसी दूसरे प्रोडक्ट में लगा दूँ तो ये उतना एफिशिएंटली काम नहीं करता था। इवन ऐसी प्रॉब्लम थी कि किसी फ़ोन में अगर Type C वाले में ईयरफोन लगाऊँ तो उस फोन में अंदर इन सब चीज़ों का सपोर्ट नहीं था। ये कुछ चीज़ें ऐसी रिस्ट्रिक्शंस वगैरह थी। लेकिन हालांकि अगर मार्केट के अंदर सारी की सारी जो USB type C वाली केबल्स होती है वो स्टैंडर्ड डिजाइन के अंदर आने लगे, यानी कि स्टैंडर्ड को फॉलो करने लगे, इसके बाद ये प्रॉब्लम पूरी तरीके से सॉल्व हो जाएगी। इवन यहाँ पे जो फास्ट पीपीएस चार्जिंग होती है उसको भी इंप्लीमेंट किया जाए, जहाँ पे फोन चार्जर के साथ कम्युनिकेट करके और एफिशिएंटली तरीके से चार्ज किया जा सकता है, वो चीज़ है। हालांकि ये चीज़ें काफ़ी तेज़ी से डेवलप हो रही है और इस टाइप के चार्जिंग मेथड और स्टैंडर्ड्स की यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि जिस तरीके से कंपनियां काम कर रही हैं, अपने अपने अलग अलग चार्जिंग स्टैंडर्ड्स यहाँ पे डेवलप कर रही हैं, उनके साथ लोगों को यहाँ पे प्रॉब्लम ये फेस करनी पड़ रही है कि एक चार्जर उसी फोन के साथ कंपेटेबल है, दूसरे ब्रांड के साथ कंपेटेबिलिटी काफी कम है। ये चीज भी फिक्स हो जाएगी आने वाले फ्यूचर में। देखते 2024 के बाद की कहानी क्या रहती है। और यहाँ पे ये भी हो सकता है कि शायद 2024 के बाद इन्हीं के साथ ही जहां पे आपको यूएसबी ए port देखने को मिलता है और साथ ही साथ माइक्रो यूएसबी देखने को मिलता है, शायद दोनों पूरी तरीके से गायब हो जाए। यानी कि अभी भी यूएसबी ए काफी ज्यादा पॉपुलर है, कंप्यूटर्स लैपटॉप्स में काफी ज्यादा देखने को मिलता है, लेकिन शायद ये चीज भी कंप्लीटली खत्म हो जाए और सिर्फ आपको Type C देखने को मिले। फिर प्रॉब्लम बस ये आ सकती है कि यहाँ पे सिर्फ आपको थोड़े बहुत डोंगल्स आगे चल के फ्यूचर में लेने पड़े।
लेकिन लग रहा है कि जो ज़माना है वो आने वाला कंप्लीटली Type C होने वाला है। ऑलरेडी Type C आईपैड तक अपनी जगह बना चुका है, उम्मीद कर रहा है आईफोन तक भी आ जाए, इसके साथ ही Apple के मैक कंप्यूटर तक ही आता है और हर जगह शायद Type C आए। और अच्छा रहेगा अगर बजट फ़ोन्स में भी अगर Type C port अगर आने लगे माइक्रो USB के अलावा, बहुत ही सही चीज़ होगी। और डेफिनेटली अगर चार्जिंग स्टैंडर्ड भी सेम हो जाए कि एक चार्जर से आप फ़ोन भी चार्ज कर लो, उसी चार्जर से लैपटॉप भी चार्ज कर लो, इससे बेहतरीन चीज़ क्या होगी यहाँ पे। तो देखा तो यह है पीछे की कहानी क्यों आखिर सब लोग प्यार करते हैं USB Type C को, connector ही ऐसा है। लेकिन ज़्यादा प्यार करने से भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स भी क्रिएट हो जाती हैं। आप लोगों का इस बारे में क्या ओपिनियन है ये बात नीचे कमेंट में आप लोग बता सकते हैं नीचे। और आप लोगों को USB type C port कैसा लगता है ये बात नीचे कमेंट में बताना भूलो। वीडियो पसंद आए लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.